हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे भाषा। बच्चों, विश्व में विभिन्न भाषाएँ बोली जाती हैं। भाषा के माध्यम से हम अपनी बात एक दूसरे तक पहुँचा सकते हैं। हम दूसरों तक अपनी बात दो प्रकार से पहुंचाते हैं। बोलकर, जैसे शिक्षिका ने कहा, बेटा तुम्हारा नाम क्या है? तो छात्र ने क्या बोला, मैडम मेरा नाम गोकुल है। हम मुँह से बोलकर अपना नाम बताते हैं। दूसरा क्या है, लिखकर। पापा आप क्या कर रहे हैं? तो पिता ने क्या कहा, बेटा मैं पत्र लिख रहा हूँ। इस तरह हम पत्र लिखकर अपनी बात दूसरों तक पहुंचाते हैं। हम सुनकर एवं मन ही मन पढ़कर भी भाषा को समझते हैं। पहला क्या है, सुनकर। मम्मी मुझे भूख लगी है, कुछ खाने को दे दो। अच्छा, मैं तुम्हें मैगी बनाकर देती हूँ, मम्मी ने कहा। हम सुनकर दूसरे की बात अर्थात उसकी भाषा को समझ सकते हैं। अब पढ़कर, गाय, कुत्ता, खरगोश, बिल्ली, घोड़ा, हाथी, ये किसने लिखा? हम कंप्यूटर एवं श्यामपट्ट पर पढ़कर भी भाषा को समझते हैं। तो बच्चों, आपने देखा कि हम एक दूसरे की बात बोलकर, लिखकर, सुनकर एवं पढ़कर समझते हैं। अतः बोलना, लिखना, सुनना और पढ़ना भाषा के काम है। भाषा के कितने प्रकार होते हैं, अब हम उसके बारे में जानेंगे। ऊपर के उदाहरणों से स्पष्ट है कि भाषा दो प्रकार की होती है, एक मौखिक, दूसरी लिखित। गोकुल और मैडम की बातचीत में भाषा के मौखिक रूप का एवं पापा द्वारा पत्र लिखना भाषा के लिखित रूप का उदाहरण है। तो ये बात आप याद रखिए, मौखिक भाषा को सुनकर समझा जाता है, जबकि लिखित भाषा को पढ़कर। इस प्रकार भाषा से हम एक दूसरे की बातों को बोलकर, सुनकर अथवा लिखकर, पढ़कर समझते हैं। अब जानते हैं हम भारतीय भाषाओं के विषय में।
हमारे देश में अनेक प्रकार की भाषाएँ बोली जाती हैं। उदाहरण के लिए हिंदी, पंजाबी, मराठी, तमिल, मलयालम, गुजराती। अब हम जानेंगे सांकेतिक भाषा क्या होती है। कभी-कभी हम संकेतों अर्थात इशारों से भी अपनी बात दूसरों तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। भाषा के इस रूप को सांकेतिक भाषा कहते हैं। अब जानते हैं हम कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में। बच्चों, आपने इस पाठ में सीखा कि भाषा अपने विचारों को व्यक्त करने का माध्यम है। भाषा दो प्रकार की होती है, मौखिक और लिखित। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप इस पाठ के बारे में जान गए होंगे। अब आप इसका अभ्यास स्वयं कीजिए।